नमस्कर फ्रेंड, BPAC Academy YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है आज हम लेकर आए फ्रेंड, इरुटेरिया का बिहार द्रोगा का सेट यह सेट नमबर 4 होने वाला है, जो अभी हाल फिलाल में इरुटेरिया दोबारा नई बुक जारी की गई है उसी का हम सेट लेकर आ रहे हैं, यहां पे कुल 15 सेट है, जिसमें हमने 3 सेट अपने YouTube चैनल पे करा रखा है यह 4 सेट होने वाला है फ्रेंड, तो सेट काफी इंपोटेंट है और निश्ची तोर पर इससे बिहार द्रोगा में प्रश्ण देखने को मिलेंगे तो यह इंपोटेंट हो जाता है कि आप इस सेट का रिवाइज करें, चाहे आप ओफलाइन माद्धे में कर सकते हैं, हमारा यह कोशिस रहेगा कि इस वीडियो के अंदर ही जितने प्रश्ण हो सके, वह आपको याद करवा दिये जाए तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कीजिएगा, आपकी राय है तो मैं यही कहूँगा कि अगर आप इस स्रीज को देख रहे हैं, तो रेगलर बेसिस पर स्रीज को देखें सेट शुरुवात करने से पहले आप लोग के साथ एक छोटी सी जनकारी सेयर करना चाहूंगा अगर आप बिहार द्रोग के तियारी कर रहे हैं और आप कोई online माध्या में टेस्ट देना चाह रहे हैं तो एन अकेडमी अभी आपके लिए बेश्ट हो सकती है एन अकेडमी पर देखे फ्रेंट 3 दिसमबर को चल रहा है टेस्ट 10 दिसमबर को 17 दिसमबर को और 24 दिसमबर को आप लोग का बिहार द्रोगा का फूल लेंथ टेस्ट लिया जाएगा जिसमें आप अपना रैंकिंग ज लेगे कि आप अपना रैंक जा सकते हैं अपने आपको प्रक सकते हैं कि हम कितने में हैं कितने लोगों से हम आगे हैं कितने लोगों से पीछे हैं साथ में अगर बीपी एसी की त्यारी करते हैं तो उसके लिए भी आप पर आपको टेस्टेज मिल जाएंगे तो एक बर जा करके आपको जरूर विजिट करें याणि केडमी को जब विजिट कीजएगा तो आप से कोड मांगा जाएगा तो उस कोड में आप कनहिया को डाल सकते हैं कनहिया टेन कोड डालने के बाद आपके सारे स्पेशल क्लासे स्प्री में ओपिन हो जाएंगे अगर आपको इस सब्सक्रिप्शन लेते हैं वहां पर भी आप इस कनहिया टेन कोड को यूज करके 10% का छूट ले सकते हैं तो चलिए अब हम अपने वीडियो अगला प्राशन है हाल में ही दुरोनाचार पुरुसकार विजेता तारक सीनहा का निधन हो गया उनका सम्मद किस स्खेल से था सहीवतर हो जाएगा फिन ओप्सन नमबर D किरकेट अगला प्राशन देखते हैं राष्टिये जन जातिये निरित महोत सब 2021 का आयोजन कहां किय अगला प्राशन देखते हैं गला सागो में आयोजीत जलवाईव सिखर सम्मेलन 2021 में परधान मंत्री नरेंदर मोदी ने गलोबल बार्निंग से लड़ने हेतू किस पाच सूत्री योजना पर बल दिया सही उतर आप लोगों को बताना है सही उतर हो जाएगा पंचा मृत योजना पे नरेंदर मोधी ने गलोबल वर्निंग से लड़ने के लिए इस योजना को लाया था अगला प्रस्ण है कोकन युधा भ्यास में कीन दो देशों के मध्ध की सन्यूक्त सैन्य भ्यास है तो इसका जो सही उतर हो जाएगा फ्रेंड वह हो जाएगा आपका भारत और ब्रिटेन कोकन इध्वाभ्यास भारत और ब्रिटेन के मध्ध हुई सैन्य भ्यास है अगला प्रस्ण देखते हैं भारत सरकार दवारा बंदरगाहों में कारवन उत्सरजन को 30% तक कम करने का लच कब तक रखा गया है तो सही उतर हो जाएगा फ्रेंड 2030 ओप्सन नमबर D चलिए अगले प्रस्ण को देखते हैं अगला प्रस्ण है अस्पीन योजना की सुरुवात किस मंत्राले दवारा किया गया है तो अस्पीन योजना है वह आपके लगु सूच में एबं उध्योग मंत्राले दवारा सुरू किया गया है अगला प्राशने देखते हैं आर्थिक सर्वेच्छन 2020-2021 के अनुसार संपून भारत की गरीबी दर क्या है सही उत्तर हो जाएगा 21.9% अगला प्राशने देखते हैं अंडर 23 बीश्व कूस्ती चेंपियन 2021 का आयोजन कहां किया गया तो यह जो आयोजन किया गया था फिरेंट वार किया गया था बेल ग्रेड में आप्सन नमबर ए अगला प्राशन देखते हैं आक्सफोर्ट डिश्टनरी दवारा किस सब्द को वर्ड आप दे येर 2021 घोसित किया गया 2021 की बात कर रहा है ना कि 2020 का अगला प्राशन है विभाजन विभ्यूस का अस्मृती दिवस का मनाया जाता है सही उतर हो जाएगा 14 अगस्त और यह जो मनाया जाता है फ्रेंट वह जो हमारा देश का विभाजन हुआ था जो उस विभाजन में बहुत से लोगों का जान चला गया था उसी के याद में यह 14 अगस्त को मनाया जाता है। सही उतर हो जाएगा ऑप्शन B और C दोनों डेविट जूलियस को भी दिया गया है और आर डेम पंटा उटीन को भी दिया गया है। तो चलिए नेक्स्ट प्रस्ण को देखते हैं। अगला है भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहां अस्थापित की जाने की घोसना की गई है। तो यह जो सोलर पार्क अस्थापित करने की घोसना की गई है फिंट वह गुजरात में की गई है। अप्शन नमबर C यहाँ पे सही उतर हो जाएगा। अगला प्राशन है छोटे उपगरह की सन्युक्त विकास के लिए भारत ने किस देश के साथ समझोता ग्यापन किया है इसका सही उत्र आप लोग को बताना है सही उत्र हो जाएगा भूटान के साथ अगला प्राशन है UAE की पहली महिला आंत्री छियात्री के रूप में किसे चुना गया है सही उत्र यहाँ पर हो जाएगा नोरा उल मातूसी ओप्सन नमबर सी अगला प्राशन देखते हैं अक्टूवर 2021 में बिहार विधान सभा में कितने सीटों पर उप चुनाव करावे गए आप लोग को बताना है इसका सही उत्र सही उत्र हो जाएगा दो सीट और यह जो दो सीट था फ्रेंड वह था तारापूर और दूसरा जो सीट था वह कुसे स्वर नाथ दरभांगा में यह दो सीट था तारापूर मुंगेर का सीट था और कुसे स्वर अस्थान जो था वह दरभांगा का सीट था अगला प्रस्ण देखते हैं ADB ने बित बर्स 2020-22 के लिए भारत का विकास दर कितने परतिशत रहने का अनुमाल लगाया है तो यह जो अनुमाल लगाया है फ्रेंड वह है 10 परतिशत कभी आपसे पूछा जाए कि ADB का मुख्याले कहां है तो यह मुख्याले हैं मनिला में अगला प्रस्ण है प्रगती मोवाईल आप को किसके दवारा जारी किया गया है सही उतर हो जाएगा LIC दवारा अगला प्रस्ण देखते हैं बजट 2020-22 के अनुसार राजस्व घाटा GDP का कितना परतिशत है सही उतर हो जाएगा 5.1 परसेंट आपसन नमबर सी यहां पे सही उतर हो जाएगा अगला प्रस्ण है फ्रेंड एंटी पीसी दवारा भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूलिंग अस्टेशन कहां अस्थापित किया गया है तो यह जो अस्टेशन है फ्रेंड वह आपके लेह में अस्थापित किया गया है इसकी जो संख्या है फ्रेंड वह कुल 31 है तो उप्सन नमबर सी यहां पे सही उतर हो जाएगा अगर सबसे धीक बागों की संख्या बोले तो सबसे धीक बाग माद परदेश में हैं और वहा कुल कितने बाग हैं तो 526 बाग हैं चलिए अगले प्रश्ण को देखते हैं अगला है भारत के किस राज में बच्चों के लिए पहला समचार पत्र सुरू किया गया है आपका जो सही उतर हो जाएगा फ्रेंड वह असम हो जाएगा असम में बच्चों के लिए एक समचार पत्र सुरू किया गया है जिसका नाम है दैयांग माइंड्स चलिए अगले प्रस्ण को देखते हैं अगला प्रस्ण है मानीपूर के नए राजपाल कोन बने सही उत्तर हो जाएगा स्री एल गनेशन स्री एल गनेशन अभी हाल फिलान में मानीपूर के राजपाल बने हैं अगला प्राशन मैत का है तो हम इसे स्कीप कर देते हैं दिये गए बिकल्बों में कोन प्राचीन बलित परवत का उधारन नहीं है तो इसका जो सही उतर हो जाएगा फिरिंड वह हो जाएगा आपका ओप्सन नमबरें इंडीज परवत क्योंकि इंडीज परवत बलित परवत नवीन बलित परवत का उधारन नहीं है सोरी प्राचीन बलित परवत का उधारन नहीं है बलकि यह नवीन बलित परवत का उधारन है अगला प्रस्ण देखते हैं किस छेत्र को मरुवस्थल माना जाएगा यदि वार्सिक बर्सा पचीश सीयम से कम हो अगर किसी छेत्र में वार्सिक बर्सा पचीश सीयम से कम हो तो हम उसे मरुवस्थल मान सकते हैं तो चलिए नेक्स्ट प्रस्ण को देखते हैं नेक्स्ट प्रस्ण है दिये गए विकल्पों में कोन यमना की सहयक नदी नहीं है यहां पे जो सही उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा घागरा क्योंकि जो घागरा है वह यमना की सहयक नदी नहीं है बाकी जो तीनों है केन हो गया चंबल हो गया ये दोनों है वो ये अमना के सहायक नदी है अगला प्रश्ण है नंदा देवी चोटी भाग है तो नंदा देवी जो चोटी है फ्रेंड वह गढ़वाल हिमालाय का भाग है अगला प्रश्ण देखते हैं किस दर्रे से हो करके ब्रह्म पूत्र नदी भारत में प्रवेस करती है तो यह जो प्रवेस करती है फ्रेंड वह करती है यह अंग्याप दर्रे से हो करके ओप्सन नमबर बी यहाँ पे सही उतर हो जाएगा अगला प्रस्ण है दिये गए बिकल्पों में कौन एक मुड़दार परवत का उधारन नहीं है सही उत्र हो जाएगा अरवली अरवली मुड़दार परवत का उधारन नहीं है बलकि या अबसिष्ट परवत का उधारन है साथ में आप लोग बताईएगा कि आरावली की सबसे उची चोटी कौन सी है केमेंट में बताईएगा आप लोग अगला प्रस्न है भारत के कितने राज पडोसी देश नेपाल के साथ सीमा साजा करते है सही उत्तर हो जाएगा पाँच कौन-कौन से राज्य है तो उत्रा खंड, उत्र प्रदेश, बिहार, पास्चिम बंगाल और सिक्किम अगला प्रस्ण है नाई टंडी इस्ट रीज कहां इस्तित है इसका आप लोग को उत्र बताना है सही उत्र हो जाएगा हिंद महासागर चलिए अगले प्रस्ण को देखते हैं भीमरा उमेत कर पच्छिम ब्यारन कहां है सही उत्तर हो जाएगा प्रतापगण प्रतापगण में यह इस्तित है और प्रतापगण कहां है तो उत्र प्रदेश में इस्तित है अगला प्रस्ण है खनीज पदार्थ अबरख के उत्पादन में भारत का कोन साराज अग्रनी है यानि कि सबसे ज़्यादा अबरख उत्पादन कहां किया जाता है सही उत्तर आप लोक बताना है सही उत्तर हो जाएगा आंधर परदेश अगर भारत में बात करें तो भारत अकेले 70% अबरख का उत्पादन करता है अगला प्रस्ण है भारत में गरीबी के निर्धारन है तो योजना योग ने किस वर्ष सुरेश तिंदुल कर समीती का गठन किया था सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड 2004 ऑप्सन नमबर बी अगला प्रस्ण देखते हैं केंद्र सरकार के कर राजास में सबसे महत्पूर्ण सुरोत किसका है अब लोग को बताना है सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा और निगम कर निगम कर द्वारा सरकार सबसे अधिक कर की वसूली करती है तो चलिए नेक्स्ट प्रस्ण को देखते हैं नेक्स्ट प्रस्ण है भारतिय सम्मिधान में न्याएक उर्वा लोकन की वेवस्था किस देश के सम्मिधान से लिया गया है सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड यहाँ पे आप लोग का अमेरिका अगला प्रस्ण मिलान करने को ले करके है फ्रेंड और इसमें आप लोग को मिलान करना है तो प्राथमीक छेत्र कौन हो जाएगा तो प्राथमीक छेत्र आपका मधुमाखी पालन हो जाएगा द्यूत्य एक छेत्र कौन हो जाएगा तो द्यूत्य एक छेत्र में आपको पता है करकल कर खाने आते हैं तो जूते करकर खाना हो जाएगा और तृतिये छेतर यानि की सेवा जिसमें हम किसी को सेवा परदान करते हैं वैसे छेतर आ जाते हैं तो सलहकारी सनस्था तृतिये छेतर हो जाएगा तीस प्रकार साब मिलान कर सकते हैं अगला है सरपर्थम मानव विकास सुचांग को किसने प्रस्तूत किया था सही उत्तर हो जाएगा महबूद उलहक ने और यह का प्रस्तूत किया था तो सन 1991 में यह प्रस्तूत किया था यह एक पाकिस्तान के अर्षास्त्री थे अगला प्रस्त है नौस दाक निमन में किस देश का सियर मुल्य सुचांग है आपको बताना है सही उत्तर हो जाएगा यूवे से अगला प्रस्त है संजय डूबरी बागह ब्हारन किस देश में इस्तित है सही उत्तर हो जाएगा मदपर्देश और मदपर्देश को ही टाइगर एश्टेट के नाम से जाना जाता है सबसे अधीक टाइगर यही पर पाये जाते है और इसकी संख्या अगर किसी को पता है तो वह जरूर से जरूर केमेंट में बताए अगला प्रस्ण है पास्षी मंगाल का रानी गंज परसिद्ध है यह किसके लिए परसिद्ध है रानी गंज तो रानी गंज आप लोग का परसिद्ध है कोईला खनन छेत्र के लिए अगला प्रश्ण देखते हैं जुगाली करने वाले पासू में कौन सी गैस का निशन सरन होता है तो इसका जो सई उतर हो जाएगा फ्रिंट वह हो जाएगा मीथिन ओप्सन नमबर बी अगला प्रश्ण है कारवन टेक्स लगाने वाला भारत का पहला देश कोन है तो कारवन टेक्स लगाने वाला भारत का जो पहला देश बना है फ्रिंट वह बना है फिनिलेंड और इसने इसलिए किया है क्योंकि यह चाहता है कि परियावरन का सुरच्छा किया जा इसके लेकर के इसने 1990 में पहली पहली बार कारवन टेक्स लगाया अगला प्रस्ण देखते हैं अंटार्टिका के उपर ओजन शिट्र का पता पहली बार काम लगाया गया था बार में 85 में अगला प्रस्ण देखते हैं संविधान सभा के प्ररूप समिति के अध्यच कोन थे काफी apparent प्रस्ण और काफी easy प्रस्ण भी है इस प्रश्न का आपको उत्र comment बताना है क्योंकि मुझे आसा है कि बिहार द्रोगा के अगर आप तयारी कर रहे हैं तो निच्ची तोर पर यह प्रश्न आपको आना चाहिए तो इसका आप लोग comment निचे बताईएगा करके अगरा प्रश्न देखते है बीत बिदियगों के बारे में विशेश उपवांध समिधान के किस अनुछेद में वर्नित है बीत बिदियग सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंट अनुछेद 117 ओप्सन नमबर B आगला प्रस्ण है निम्न में कोन समवर्ती सुची का विशाय नहीं है समवर्ती सुची सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंट कारागार क्योंकि कारागार है वह समवर्ती सुची का विशाय नहीं हो करके यह राज सुची का विशाय है बाकी बिवाह, परिवार नियोजन और आर्थिक नियोजन समवर्ती सुची का विशाय है अगला प्रस्टें देखते हैं संग और राज्यों के अधिन सेवाव समिधान के किस भागई में उलेkung है सेवाग तर हो जाएगा भाग 14 जब कि भाग 11 की बात करें तो संग और राज्यों के बीच समांध है भाग 13 के अगर बात करें तो भारत के राज्य छेतर के भीतर बैपार वानिज एवं समागम के बारे में बारत की गई है और आपको पता ही होगा कि भाग 20 में आपका सम्मिधान सनसोधन की परकिरिया है तो चलिए नेक्ष्ट प्रश्ण को देखते हैं नेक्ष्ट प्रश्ण है मिलान करने को लेकर के सुची एक का सुची दो से मिलान करना है तो बंदी परतेची करन कब जारी किया जाता है तो यह तब जारी किया जाता है जब हमें सरीर चाहिए यानि कि जब किसी को लगता है कि उसे गलत तरीके से बंदी बनाया गया है तब उ परम आदेश इसमें हो जाता है कि हम आदेश देते हैं जब कोई हाई कोट या सुप्रीम कोट जब कोई आदेश जारी करते हैं मौलिक अधिकार को हननुक ले करके तब उससे बोला जाता है परम आदेश अगला है परतिसेद यानि कि यह जो जारी किया जाता है वह अपने अधिनिस्त नियाले को जारी किया जाता है यह तब जारी किया जाता है जब उस्तम नियाले को लगता है कि वह अपने अधिकार छेतर से उसके जो नीचे के नियाले है वह अपने अधिकार छेतर से बड़ा फैसला ले रहे हैं तब यह जारी किया जाता है चौथा है अधिकार परितिच्छा यह किसी ब्यक्ति से पूछा जाता है कि वह किस अधिकार से काम कर रहे हैं जैसे मालेजे कि कोई उस पद पे कारे करने योग नहीं है और वह उस पद का कारे कर रहा है तब उसे अधिकार पर तो वह पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो या कोई जरूरत नहीं है फिंड़। और इसके बारे में कहां पे चर्चा की गई है तो आर्टिकल अंठामन के एक में चर्चा की गई है। अगर बास्ताविक की बात करें तो बास्ताविक सक्ती जो होती है वह परधान मंतरी के पास होती है। परधान मंतरी कीữa न्यक्ति अनुछेद 75 के अनुसार की जाती है। तो चलिए अगले प्रश्ण को देखते हैं अगला है लोग सभा में चुनाव लोग सभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी ब्यक्ति के लिए नियूंतम आयू सीमा कितनी होनी चाहिए तो लोग सभा के लिए आप लोग को पता है फ्रेंड नियूंतम जो आयू हो तो आपको 21 वर्स उम्र होना जरूरी है अगला प्राशन देखते हैं निमलिखित में कोन एक संग्य बजट की तैयारी और उसे संसद में प्यस किये जाने के लिए उत्तरदाई है तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड वह हो जाएगा और थिक कारे भी भाग ऑप्सन है उस्तम नियाले में सम्मिधान के निरवाचन से सम्मंधित मामले की सुनवाई करने के लिए नयधिस्य की संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए तो यह जो संख्या होनी चाहिए वह कम से कम पांच नयधिस इस सुनवाई को करने के लिए होने चाहिए अगला प्राशन है अगर आपसे पूछा जाए कि यूपीएसी के अस्थापना कब हुई थी तो यह अस्थापना अक्टुवर 1926 में की गई थी और संगलोग सेवायोग के जनक आपको केमेंट में करके बताना है औरंग जेव के संबन में कौन सा कथन असत्य है यहाँ पर जो सही उतर हो जाएगा वह हो जाएगा इसने गुरु अरजुन देव को फासिद दिलवाया था यह कथन असत्य है फ्रेंड क्योंकि इनको फासिद जो दिलाया था गुरु अरजुन देव को नहीं दिलवाया था ग यहाँ पे जो सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा निम्न में सभी सुमिलित है सूरत की संधी 1975 बिल्कुल सही पुरंदर की सब्धी 1776 यह भी बिल्कुल सही है देवगाउं की संधी 1803 यह भी बिल्कुल सही है तो यहाँ पे सभी सुमिलित हो जाएगा चलिए अगले प्रस्ट को देखते हैं अगला प्रस्ट है अकबर दोरा इलाही संबत की सुरुवात कब की गई थी तो इस संबत की सुरुवात फ्रेंट की गई थी आपका 1583 में पंद्रा सो तिरासी में इसने इलाही संबत की अगर आपसे पूछा जाए कि दीन इलाही धर्म की सुरुआत इसने कब की तो पंद्रा सो बेरासी उसके जश्ट एक सलबाद इसने इलाही संबत यानि पंद्रा सो तिरासी में इसने इलाही संबत की सुरुआत की थी मजहर की घोसना सन 1589 में तथा रजधानी के लोहौर इसने अस्थात्रित किया था 1585 में चलिए आगले प्रस्ण को देखते हैं बिजयनेगर आने वाला पर्थम बिदेशी यात्री डेमिंग पायस किसके सासनकाल में भारत आया सही उतर हो जाएगा फ्रेंड क्रिशने देव राय ओप्सन नमबर डी काब आया था तो 1575 में आया था सोरी 1515 में आया था अगला प्रस्ण है वैदिक सभ्यता में आरियों की परसासनिक इकाई को कितने भाट गों में बाटा गया था सही उतर हो जाएगा पाच भागों में और यह जो भाग थे हुआ थे कूल, ग्राम, बीस, जन और राष्ट जिसमें कूल सबसे छोटा और राष्ट सबसे बड़ा होता था अगला प्रस्ण देखते हैं सिंदू घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा अस्थल कौन है यहाँ पर जो सही उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा मोहन जोदलो और मोहन जोदलो किस नदी की किनारे इस्तित है तो यह सिंदू नदी की किनारे इस्तित है वहीं पर अगर भारत की सबसे बड़ी अस्थल की बात करिया जाए तो राखी गड़ी आपकी सबसे बड़ी अस्थल हो जाएगी अगला प्रस्ण है रीग वैदिक कालिन नदियों में सदा निरा किस नदी का प्राचिन नाम है सई उतर हो जाएगा फ्रेंड गंड़क नदि चलिए अगले प्रस्ट को देखते हैं अगला प्रस्ण है महात्मा बुध्य ने सरवधीक उपदेश कहां दिये थे सई उतर हो जाएगा फ्रेंड सरावस्ति ओप्शन नमबर ए यहाँ पे सई उतर हो जाएगा और सरवस्तिक किस की रजधानी थी तो यह कोशल की रजधानी थी अगला प्राशन है किस अस्थान पर साइमन विरोधी जुलूस का नित्रित्म करते हुए लाला राजपत्राएं पुलिस दुबारा लाठी चार्ज में घायल हुए थे साइमन कमिशन को वाइट मैन कमिशन के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि इसमें सारे गोरे लोग थे अगला प्राशन है अखिल भारतिय ट्रेड उनियन फेडरेशन की अस्थापना कब हुई थी साइ उतर हो जाएगा फ्रेंट आप्सन नमबर सी उन्यस्थो बीस में उन्यस्थो बीस में इसकी अस्थापना लाला राजपत्राए द्वारा की गई थी और यह इनके पहले अध्यास थे अगला प्राशन देखते हैं निमलीखित में किसने गांधी इर्विन समझाता में महात्मा गांधी को लाभ को संतावना पुरुसकार कहा था यहाँ पे जो सई उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा एलिन कैपवेल जॉन्सन आप्सन नमबर ए अगला प्राशन है अपने अध्याच्छिय संबोधन के समय किसने हिंदी भासा के लिए रोमन लिपी लागू करने की बकालत किया था तो इसका जो सई उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा सुबास चंद्र बोस और यह किस कॉंग्रेस के दिवेशन में किये थे तो 1938 का हरी पूरा दिवेशन में इसकी इन्होंने बकालत की थी चलिए अगले प्रस्ट को देखते हैं अगला प्रस्ट है अखिल भारतिये मुस्रिम लिंग के गठन का प्रस्ताव किस ने दिया था तो यहाँ पे जो सई उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा आपका अगला प्रस्ट को देखते हैं अगला प्रस्ट है प्रकास संसलेशन प्रकाम दुवारा पोधे कारवन कारवो हाइडरेट का संसलेशन करते हैं या कारवो हाइडरेट निम्न में किस से मिलाकर बना होता है सई उत्तर हो जाएगा फ्रेंड ओक्सीजन, कारवन और हाइडरोजन अप्सन नमबर D अगला प्रस्ण है निम्न में कोन पादप हर्मोन नहीं है तो यहाँ पर सई उत्तर हो जाएगा फ्रेंड वह हो जाएगा एपी नेफरीन एपी नेफरीन है वह पादा फार्मोन नहीं है तो चलिए अगले प्रश्ण को देखते हैं अगला प्रश्ण है सूची एक का सूची दोस्ट के साथ मिलान करना है और इसका आप मिलान इस प्रकार से करते हैं प्रोष्टिक वर्न हो जाएगा आपका वैक्ट्रिया के लिए डेंगू हो जाएगा आपके वाइरस से फिल पाउं आपका हो जाएगा क्रीमी से और मिलेरिया आपका प्रोटो जेबास सो हो जाएगा यहाँ पे रोग हैं और यहाँ पर रोग के कारक हैं चले आगले प्रश्ट को देखते हैं आगला प्रश्ट नहीं है निम्न में कौन अनुवानसिक रोग हैं सई उतर हो जाएगा उप्यूक्त में से सोई नहीं सभी हीमिफोलिया थैलिसीमिया और सेजी फ्रोनिया यहाँ पे तीनों सई उतर हो जाएगा अगला प्रश्ट नहीं निम्न लिखित में कौन जीव निम्न टोंडा संग के अंतरगात आते हैं सई उतर हो जाएगा फ्रेंड उप्यूक्त में से सभी यहाँ पे तीनों आते हैं अगला प्रस्चन है लार में मुगतएग कितने प्रकार के पाचेक एंजायम पाए जाते हैं में पाचेक एंजायम दो तरह के पाए जाते हैं तो आप्सें नमबर हें यहाँ पे सई उतर हो हो जाएगा फ्रेंट गुलू कोच ऑप्सन नंबर बी अगला प्रस्ण है अधिकान स्कीट स्वसन कैसे करते हैं तो इसका जो सई उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा वातक तंत्र से कीट का जो स्वसन तंत्र होता है वह वाटक तंत्र होता है अगला प्रस्ण है प्रकास की गती किसके बीच जाते हुए निवन्तम होती है अगला प्रस्ण है साबून के पतले छाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है अगले प्रस्ण को देखते हैं अगला प्रस्ण है तंतुप्रसी की संचार के संकेत किस रूप में प्रवाहित होता है यहां पर आपको लोग को उतर बताना है सही उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा प्रकास तरंगों के रिप में यानि optical fiber के बारे हम बात कर रहा है अगला प्रस्ण है यदि एक लोलक को भूमध रेखा से धुरूबों की ओर ले जाया जाता तो उसका आवर्थ काल धुरूब पर होगा सई उतर हो जाएगा फ्रिंड वह हो जाएगा नियूंतम हो जाएगा जैसे जैसे हम भूमध रेखा से धुरूब की ओर ले जाएंगे उसका आवर्थ काल कम जाता है इसका कारण क्या है फ्रिंड तो इसका कारण यह है कि जैसे हम धुरूब की ओर जाते है जी का मान धीरे धी तो यहाँ पर जो सही उतर हो जाएगा फ्रेंड वह हो जाएगा 4184 जूल और एक कैलोरी के अगर बात करता तो 4.184 जूल हो जाता तो यहाँ पर सही उतर हो जाएगा ओप्सन नमबर बी अगला प्रस्ण है साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब बाई मंडलिये दाब से क्या होता है सही उतर हो जाएगा फ्रेंड अधीक होता है अगला प्रस्ण है निम्न में किसका परियोग टीबी रिमोट कंट्रोल में किया जाता है सही उत्तर हो जाएगा अबरक्त किरनों का किया जाता है और यह प्रस्ण काफी इंपोर्टेंट है और बहुत से एक्जामों में यह प्रस्ण पूछा गया है तो इसको आप लोग जरूर से जरूर ध्यान रखेंगे अगला प्रस्ण है निम्न में कौन जेल का उधारन है सही उत्तर हो जाएगा जूते की पोलिस जूते की पोलिस है वह जेल का उधारन है अगला प्रस्ट है किस अक्रिये गैस को छोड़कर सभी उतक्रिष्ट गैसों के परमानू के अंतिम कच्छा में 8 इलेक्ट्रोन है सई उत्तर हो जाएगा फ्रेंड हिलियम हिलियम के लाश्ट कच्छा में 8 इलेक्ट्रोन ना हो करके 2 इलेक्ट्रोन है चलिए अगले प्रश्ट को देखते हैं आमले धातू कार्बोनेट के साथ अभी किरिया करके कौन सा गैस का निर्मान करता है और यह जो प्रश्ट ने फ्रेंट हुआ कल के सेट में भी आया हुआ था इसलिए मैं आप लोगों के साथ काता हूँ कि आप निमी तोर पर सेट को देखा किजिए क्योंकि प्रश्ट ने वह रीपीट होते रहते हैं तो जिसका सई उतर हो जाएगा फ्रेंट वह हो जाएगा कार्बन डाइयोकसाइड ओप्सन नमबर सी तो चलिए अगले प्रश्ट को देखते हैं अगला प्रश्ट है निमली खित में किसे चाकू से काटा जा सकता है बहुत इजी प्रश्ट है सई उतर हो जाएगा सोडियम ओप्सन नमबर ए और इसके साथ ही अगर कहीं कहीं पेर आपको पोटैसियम भी देया हुआ आता है तो पोटैसियम और सोडियम दोनों हो सागता है अगला प्रश्ट है निमने में से हाइड्रोजन का रेडियो से क्रिये समस्थानिक कौन है तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैते हैं प्रोटेरियम, डिटेरियम और ट्रिटेरियम जिसमें रेडियो से क्रिये समस्थानिक ट्रिटेरियम है अगला प्रास्ण देखते हैं एसी टिलीन की रसाइनिक सूत्र क्या है सही उत्तर हो जाएगा फ्रेंड, C2H2, ऑप्सन नमबर D अगला प्रास्ण है, ब्लैक गांधी निमिन में किसका उपनाम है सही उत्तर हो जाएगा, मार्टी लूठत किंग वही पर अगर बात करें जगजीवर राम की, तो जगजीवर राम को बापु जी के नाम से जाना जाता था चलिए अगले प्रास्ट को देखते हैं रवीन नाट टैगुर को भारत रतन कब दिया गया था बहुत ही असान क्यूशन, बहुत ही इंपोटेंट क्यूशन यह भारत में भारत रतने से सम्मानित होने वाले इनको भारत रतने दिया गया था फ्रेंट 1913 में जो मेरा अनुसार से यहां पर गलट टाइपिंग है अगला प्रस्ण है, ओस्कर के लिए नामीत पर्थम भारतिये फिल्म कौन है? सही उतर हो जाएगा फिरें, नमादर इंडिया, यह कब नामीत की गई थी, तो सान उन्हें सो संतामने में नामीत की गई थी. अगला प्रस्ण है, बीश्व सिछक दिवास की स्तिथी को मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है, पाच अक्टूबर को, आप्सन नमबर बी, यहाँ पे सही उतर हो जाएगा, तो कुल मिला कर हमने सारे प्रस्णों को देखा, तो आपको यह सिरिच कैसा लगा हमें जरूर बताईएगा, और नीमी तोर पर इस सिरिच को देखे, अगर आप देख रह रहेगा, तो बस मिलते हैं, फिर आगले सेट में टेक केर, भाई भाई, धन्यवाद.